हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे अभी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। वैन दिखाई जाती है जो बाकी लोगों में आकर बैठ गई थी ब्रेकअप के बाद और सोवे के बारे में बातें करने लगती, उल्टी सीधी बातें उसके बारे में जब फैला देती तो नर्स भी बस सोवे के बारे में बातें कर रही होती है। कहने लगते है कि इसने वैन का काम चुरा लिया था। उसकी मॉम भी ये सारी बातें सुन रही होती है, पूछने लगती है कि क्या तुमने उसका सच में काम चुराया था। तो सोवे कहने लगती है कि मॉम इनकी बातों को छोड़े, हम यहाँ से चलते हैं ना। पर उसकी मॉम तो उसके लिए परेशान हो गई थी कि लोग उसके बारे में क्या बातें कर रहे हैं। इतने वहाँ पर गोयन आ जाता है। गोयन को देखकर उसकी मॉम खुश हो जाती है और कहने लगते हैं कि ये तो आपकी स्टूडेंट रही है ना, तो क्या आप ये बता सकते हो कि, कि किस तरह की स्टूडेंट थी, अच्छी बच्ची थी ना। तो कोई पूछने लगता है कि आप ये सब क्यों पूछ रही हैं। तो वो बता देते हैं कि यहाँ पर सभी लोग इसके बारे में बातें कर रहे हैं कि इसने कॉलेज से ड्रॉप लिया क्योंकि इसको वहाँ से निकाला गया था, वो भी वैन का काम चुराने की वजह से। मेरी बेटी ऐसा कभी भी नहीं कर सकती। तो अभी भी कहती है कि मॉम मैंने ऐसा नहीं किया था। गोयन भी उसकी बात सुनकर कहने लगता है कि जब तक मैं इसको पढ़ाता रहूँ ये बहुत ही अच्छी बच्ची थी। ये सुनकर तो उसकी मॉम खुश हो जाती है। लकाया वाली बात भी पता लग चुकी थी। अब ये बात भी वो गोयन से कंफर्म कर रही होती है तो गोयन उन्हें बता देता है कि वो मेरे साथ लकाया में थी। तो उसकी मॉम सोवे से कहने लगती है कि तुम तो फ्रांस नहीं गई थी, तुमने मुझसे झूठ बोला, पर मेरी बेटी झूठ नहीं बोल सकती। अब पीछे से वही वाला गोयन का राइवल आ जाता है जिन्होंने उस टाइम में वैन की हेल्प की थी सोवे को निकालने में, मतलब उस पर इल्जाम लगाया था। और पीछे सोवे के बारे में जब बातें कर रहा होता है तो सोवे की मॉम भी उसको मारने पर आ जाती है। उस बेचारे को तो दुम दबा कर वहाँ से भागना पड़ता है। अब वापस घर आने के बाद उसकी मॉम उससे सब कुछ पूछ रही होती है तो वो कहती है कि मॉम मुझे मेडिकल की पढ़ाई मुश्किल लग रही थी इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया और मुझे ट्रैवल करना अच्छा लग रहा था इसलिए मैं बहुत सी कंट्रीज में गई थी मॉम। तो उसकी मॉम कहती है कि तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला, तुम मुझसे सच भी तो बोल सकती थी ना, बल्कि मेरी गलती है, मैंने ज्यादा कमाया नहीं जिसकी वजह से तुम्हें ट्रैवल नहीं करवा सकी। पर मेरा बेटा अगर तुम अभी ट्रैवल करना चाहते हो तो कर लो, मैं तुम्हारा हर खर्चा उठाऊंगी। पर सोवे कहती है कि अभी तो मॉम मैं नहीं करूंगी, पर मैंने आपसे झूठ बोला इसके लिए सॉरी, मुझसे सच नहीं बोला जा रहा था। तो उसकी मॉम कहती कि एक बार सच बोल कर तो देखती, मैंने कौन सा तुम्हें मेडिकल स्कूल में खुद भेजा था, तुम अपनी मर्जी से गई थी और अगर तुमने अपनी मर्जी से छोड़ भी दिया तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो सोवे कहती कि मॉम आइंदा से ऐसा नहीं होगा। अब ये लोग हॉस्पिटल में आ जाते हैं जहाँ पर आने के बाद गोयल उन्हें बताता है कि आपकी आंट की कंडीशन ठीक है, अब उनको दूसरी वार्ड में शिफ्ट किया जा सकता है। ये सुनकर तो वो खुश हो जाती है, पर अभी गोयन जो बात कर ही रहा होता है इतने में वहाँ पर दोयन भी आ जाता है। दोयन को देखने के बाद गोयन तो काफी जेलस हो जाता है, इसलिए वहीं पर चुप हो जाता है। और वो तो आने के बाद इनसे काफी अच्छे से बात कर रहा होता है, इनके लिए वीआईपी रूम भी बुक करवाया होता है। इन सब के लिए सोवे उन्हें thanks कह रही होती है। फिर गोयन उन लोगों को बातें करते देखकर वहाँ से चला जाता है। अब सोवे जो अपनी आंट को लेकर जा रही होती है तो एक बच्चा उन्हें देखकर वैसे ही हाथ करने लगता है, तो आंट भी ये देखकर सैड हो जाती है। तो उस बच्चे की मॉम सॉरी करने लगती है कि मेरे बेटे ने गलत किया है। तो सोवे कहती कि कोई बात नहीं। और जैसे ही आंट अपने रूम में पहुंचती तो वहाँ पर गोयन पहले से वेट कर रहा होता है, उनके हाथों पर एक चीज लगाने लगता है कि इससे आप ठीक रहेंगी, आपके हाथ भी ज्यादा मूव नहीं करेंगे। वो तो गोयन को ऐसे ख्याल रखते देखकर खुश हो जाती है, यहाँ तक कि उसे thanks भी बोलती है। अब सोवे जो अपनी आंट को उनके रूम में लिटाने के बाद बाहर आकर खड़ी होती है तो वहाँ पर गोयन भी उसके पास आ जाता है जो उसको कॉफी देने लगता है। अभी उसे कॉफी तो ले लेती है और दोनों आपस में अपनी अपनी थोड़ी थोड़ी बातें करने लगते हैं, जिससे वो लोग सैड भी हो गए थे। पर सोवे कहने लगती कि मैंने तुम्हें ऐसे सैड करते, तुम्हारी बातें भी सुनकर और अपनी बातें भी सुनाकर। ये कहकर वहाँ से जाने लगते हैं, पर गोयन की पूरी बात नहीं सुनती। गोयन से कहने लगता है कि तुमने बोला था कि तुम इस तरह भाग कर नहीं जाओगी, पर फिर भी वो गोयन को इग्नोर करके वहाँ से चली जाती है। और वॉशरूम में जाने के बाद थोड़ा रिलैक्स हो रही होती है कि मुझे क्या करना चाहिए। और इधर गोयन दिखाया जाता है जो लाइब्रेरी में आने के बाद वही जेनेटिक डिजीज कोरिया के बारे में बुक्स वगैरह ढूंढ ढूंढकर उन्हें लेने के बाद वापस हॉस्पिटल में जाकर उसके बारे में पढ़ने लगता है। वहीं पर सोवे भी उसके पास आती जो उसकी मॉम ने खाना दिया था वो गोयन को देने के लिए आती है। तो वो खाने को देखकर कहने लगता है कि तुम्हारी मॉम ने तो मुझे खाने के थ्रू thanks क्या ही दिया, तो तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है, क्या तुम नहीं कुछ बोलोगी? तो वो आगे से कुछ भी नहीं बोलती। तो गोयन कहता है कि कोई बात नहीं। फिर से जब स्टडी करने लगता है तो वो पूछती है कि तुम इसके बारे में स्टडी क्यों कर रहे हो? तो कहता है कि आखिर जो पेशेंट है मेरे पास उसको भी तो यही डिजीज है ना, तो मैं इसके बारे में सर्च क्यों नहीं करूंगा, आखिर मुझे भी तो इसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए ना। ये सुनकर सोवे चुप हो जाती। तो वो कहने लगते है कि क्या तुम्हें कोई इशू है? तो कहती कि नहीं नहीं तुम पढ़ो। ये कहकर वहाँ चली जाती है। और वैन दिखाई जाती है जो फिर से ऐप से देखने लगते हैं कि दोयन इस टाइम कहाँ पर होगा, पर उसने तो उस ऐप को ही डिलीट कर दिया था जिससे उसकी लोकेशन ही नजर आ रही होती। अब इनको याद आता है कि उसने तो सोवे से उसकी जेनेटिक डिजीज के बारे में पूछा था, पर उसने तो साफ मना कर दिया। पर इस बात पर वैन को यकीन नहीं आ रहा होता, इसलिए फिर से उसकी मॉम के पास पहुंची होती। तो जब सोवे आते तो उसकी मॉम बताती कि ये तुम्हारा दोबारा से टेस्ट करवाना चाहती है, तुम टेस्ट करवा लो ना ताकि मुझे भी रिलीफ हो जाए कि तुम्हें कुछ भी नहीं है। तो वो अपनी मॉम के कहने की वजह से मान जाते। तो वैन उसको अभी अपने साथ ले जाती है टेस्ट करवाने के लिए। अब उसका ब्लड लेने के बाद वो सोवे का निकाल कर ब्रश भी दे देती है। देखकर सोवे उसे कहने लगती है कि तुम मेरा ब्रश लेकर कैसे आ सकती हो, तुम्हें क्या पता नहीं कि किसी की पर्सनल चीजों को हाथ नहीं लगाना चाहिए। तो कहने लगती है कि ब्लड से इतनी अच्छी रिपोर्ट नहीं आती जितनी की इससे आएगी, तो मैं तुम्हारा अच्छे से टेस्ट करवाना चाहती हूँ ना, हंड्रेड परसेंट वाला। अब यहाँ पर सोवे चुप तो हो जाते हैं। उसके जाने के बाद जल्दी से जियांग को कॉल करती कि मुझे तुम्हारी एक फेवर चाहिए। अब नेक्स्ट डे जियांग भी जल्दी सबसे पहले लैब में पहुंच जाती है उसका रिजल्ट लेने के लिए, पर आगे से पता लगता है कि उसका रिजल्ट तो कोई पहले से ले चुका है। ये सुनकर वो परेशान हो जाते हैं और ये बात सोवे को भी बताते हैं। और इधर वैन दिखाई जाती है जो उसका ड्रेस लेकर जा रही होती है उसके रूम की तरफ। तो सोवे उससे पूछती है कि तुम्हारे पास वो वाली रिपोर्ट है ना जो पहले वाली है? तो कहती है कि हाँ मैं वो साथ में लेकर आई हूँ। उस रिपोर्ट को निकाल कर जल्दी से उस तरफ भाग कर जाने लगती तो आगे से उसकी टक्कर गोयन से हो जाती है। अब गोयन उसका रिजल्ट देखने वाला होता है तो वो जल्दी से उसके हाथ से पकड़ लेती है और उसे पूछने लगता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, ध्यान से चला करो जियांग। तो जियांग कहने लगती है कि मैं यहाँ पर अपना स्टमक टेस्ट करवाने के लिए आई थी, मुझे बहुत ज्यादा पेन होती है ना। तो गोयन भी इसकी बात पर यकीन कर लेता है, उसे जाने देता, वो भागकर वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद गोयन सोचा होता है कि अगर ये यहाँ पर स्टमक का टेस्ट करवाने के लिए आई थी तो जेनेटिक लैब से क्यों आ रही थी। ये बात सोच के उसको कुछ तो अजीब लगता है, इसलिए वहाँ से वैसे ही सोवे की रूम की तरफ जाने लगता है। और इधर वैन दिखाई जाती है जो उसके रूम में पहुंच गई थी। उसकी माम तो वैन को देखकर पूछने लगती है कि क्या टेस्ट रिपोर्ट आ गई। तो वैन जल्दी से सोवे को हक करके कहते हैं कि पॉजिटिव आई है। उसकी मॉम तो वैसे ही परेशान हो जाती है और सोवे जल्दी से वैन को पीछे की तरफ धक्का दे देती है और कहने लगती है कि तुम झूठ बोल रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। पर वैन कहने लगती है कि रिपोर्ट तो ठीक होती है ना, तुम इस पर कैसे यकीन नहीं कर रही हो। पर इतने में वहाँ पर जियांग आ जाती जो कहने लगती है कि रिपोर्ट तो मेरे पास है, आठ देखी नेगेटिव आया है, पॉजिटिव नहीं आया। ये देखकर तो सोवे की मॉम खुश हो जाती है। पर वैन कहने लगती है कि ये फेक रिपोर्ट है, मेरे पास जो रिपोर्ट है वो रियल है। पर जियांग कहती है कि ये तुम कैसे कह सकते हो, मैंने तो सोवे की आईडी का यूज करके रिपोर्ट लेकर आई हूँ, पर तुमने इस रिपोर्ट को कहाँ से लिया। अब यहाँ पर वो लोग वैन को चुप करवा देते हैं, पर वैन भी ज्यादा चुप होने का नाम नहीं लेती। तो इतने में वहाँ पर गोइन आ जाता है जो कहने लगता है कि वैन बस कर दो, और जियांग से पूछने लगता है कि तुमने इस रिपोर्ट को कहाँ से लिया। तो बताती है कि मैंने लैब से लिया। तो जब वैन से पूछता है कि तुमने इस रिपोर्ट को कहाँ से लिया तो वो आगे से कुछ भी नहीं बोल पाती, क्योंकि उसने तो मेन जगह से जाकर लिया था जहाँ पर टेस्ट वगैरह हो रहे होते हैं। सोवे को अपनी फ्रेंड बताकर तो गोइन उसे बताता है कि किसी की प्राइवेट चीजों को बगैर ओनर के नहीं लेते और ये तुम्हें रूल का पता है। अगर तुम्हें रूल का पता तो, तो इसका मतलब तुम्हें सजा भी मिलनी चाहिए। तो सजा में यही होगा कि तुम्हें या तो बहुत बुरी हालत में रखा जाएगा या यहाँ से फायर ही कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर गोयन ने तो वैन को चुप करवा दिया हुआ था। इसे स्माइल करने लगते और कहते हैं कि सॉरी आइंदा ऐसा नहीं होगा और वहाँ से जाने लगती है। तो गोयन उसे दोबारा से रोक कर कहता है कि अभी तो मैंने तुम्हें ये फेक बात बोली थी, पर आइंदा से तुमने ऐसा कभी किया तो मैं सच में तुम्हें फायर करवा दूंगा। ये सुनने के बाद वहाँ से वैन चली जाती है। पहले तो स्माइल करी होती है, बाद में उसका मूड चेंज हो जाता है। अब जाते हुए गोयन जियांग को पकड़ लेता है और उसे पूछने लगता है कि तुमने इस रिपोर्ट को कहाँ से लिया। वो कहते है कि मैंने बोला तो है मैंने लैब से लिया। तो वह कहता है कि तुमने लैब से नहीं लिया, तुमने पहले झूठ क्यों बोला कि तुम यहाँ पर अपना सिर्फ स्टमक का टेस्ट करवाने के लिए आई हो, जबकि तुम तो यहाँ पर जेनेटिक रिपोर्ट लेने के लिए आई थी, सच भी तो बोल सकती थी ना। पर वो कहने लगती कि किसने कहा कि मैंने झूठ बोला है, मैं यहाँ पर सच में अपना टेस्ट करवाने के लिए आई थी अपने कॉलेज के फॉर्म के लिए, अगर तुम्हें यकीन नहीं तो मैं तुम्हें वो दिखा देती हूँ। भगवान कहता है कि नहीं रहने दो। तो जियांग वहाँ से चली जाती है। अब गोयन भी उसी जगह पर आ जाता है, उसी लड़की के पास जिससे आकर वैन ने रिपोर्ट ली थी। वो लड़की तो मानने से मना कर देती है कि मेरे पास किसी ने भी आकर पर्सनली कोई भी रिपोर्ट नहीं ली, क्योंकि उसे भी पता था कि उसने कितना गलत काम किया है। तो गोयन कहता है कि तुम मानोगी नहीं ना, तुमसे आकर किसी और ने नहीं बल्कि वैन ने रिपोर्ट ली थी। तो वो कहती है कि मैं तो वैन को जानती भी नहीं हूँ। तो गोयन कहता है कि जल्दी जान जाओगी। और इधर हमें जियांग दिखाई जाती है जो सोवे के साथ होती है। सोवे को बता रही होती है कि गोयन मुझसे सारी बातें आकर पूछ रहा था, पर मैंने भी उसे कह दिया कि तुम्हें ऐसा कुछ भी नहीं है। पर सोवे कहने लगती है कि तुम्हें लगता होगा कि वो आराम से तुम्हारी बात पर यकीन कर लेगा, पर वो तुम्हारी बात पर यकीन करने वाला नहीं है। ये दोनों बातें करते हुए जा ही रही होती तो आगे से गोयन आ जाता है जो सोवे को पकड़कर कार में बिठा लेता है और उसको लेकर जा रहा होता है। जाते जाते सारी बातें पूछ लेता है और वह कहते हैं कि हाँ मुझे डिजीज है, और इस बात को सोवे ने मान भी लिया था। तो गन कहता है कि यही वजह थी ना कि तुम मुझे छोड़ कर गई। तो कहती कि नहीं ऐसी कोई भी वजह नहीं थी, मैं तो वैसे तुम्हें छोड़ना चाहती थी। अब गोयन को वो ऐसी बात बोल देती है जिसकी वजह से गोयन भी उसे कह देता है कि अगर मैं अभी तुम्हारी मॉम को बता दूं कि तुम्हारा टेस्ट पॉजिटिव है तो तुम्हें पता लग जाएगा कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, क्योंकि मैं तो अच्छा था पर तुमने मुझे भी बुरा बना दिया है। वो कहने लगती है कि तुम मुझे डरा रहे हो ना, अभी कार रोको। ये कह कर कार रुकवा कर कार से बाहर निकल आती है। तो गोयन भी उसके पास आकर उसे सॉरी करने लगता है कि मेरी बात का ऐसा कोई मतलब नहीं था, पर वो कहने लगती है कि तुम्हारे लिए डॉक्टर ली काफी अच्छी है। तो कहता है कि हाँ वो अच्छी होगी पर मेरे लिए नहीं है, मुझे तो तुम चाहिए, मेरे लिए तो तुम ही अच्छी हो। फिर सोवे जो भी बात कर रही होती तो उसका उल्टा मतलब गोयन समझ रहा होता है। कहने लगता है कि आधा साइकियाट्रिस्ट मैं भी बन चुका हूँ उसके साथ रहते रहते, तो मुझे पता है कि तुम मुझे हेट की बजाय लाइक कहोगी। और जब सोवे उसे कहती है कि तुम जाकर डॉक्टर ली से मिल लेना, तो वो कहने लगता है कि इसका मतलब तुम ये नहीं चाहती कि मैं जाकर उससे मिलूं। तो सोवे कहने लगती है कि मेरी जान छोड़ दो, मेरा ऐसा कोई भी मतलब नहीं है। ये कहकर वहाँ से जा रही होती है तो पीछे से गोयन कहता है कि I like you to. और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।